नमस्कार आप देख रहे हैं Philosophical World और मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्त रियाल रठोड दोस्तो फिलोसोपिकल वर्ल्ड पे हम एक नई सीरीज चला रहे हैं जिसका नाम है Desert Safari दोस्तो डेजर्ट सफारी कहते हैं हम आपको बता रहे हैं दुनिया के अद्बूत रेगिस्तानों के बारे में कुछ रोचक, कुछ अद्बूत बाते हैं इसी सपर में दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं दुनिया में सबसे मिक्टीरियस रेगिस्तानों में से एक गोबी रेगिस्तान के बारे में कुछ रोचक, कुछ अदूद बाते हैं अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर आप नए हमारे चैनल पर तो प्लीज चैनल को सब्क्राइब करके गंटी काईगन को जरूर दबा दीजिएगा तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स गोबी रेगिस्तान एसिया का सबसे बड़ा और सबसे राजसी रेगिस्तान है ये दक्सिनी मंगोलिया में इस्तित हैं और चीन के भीतर एक विशाल सेत्र पर अपना कबजा रखता है इस सेत्र में हर साल 300 मिलिमीटर तक बारिस होती हैं जो आम तोर पर रेगिस्तानी इलाकों के लिए पूरी तरह से असमाने हैं यहां गर्मियों के दिनों में तापमान 45 डिग्री सेल्सिल तक वहुच जाता हैं और सर्दियों में माइनस 30 डिग्री तक गिर जाता हैं ऐसे में यहां जादा दिन तक सर्वाइव कर पाना हर किसी के इंसान के बस की बात नहीं हैं फ्रेंड्स गोवी डेजर्ट की भोगोलिक परिस्तितियों के बारे में जानकर आपको हैरत होगा कि यहां सूकी वामवूर्ट और अर्ध प्रेगिस्तानों के साथ सूकती नदिया दूटलब हजारों साल पूराने कुवे मुझूद है यहां पर खारे और मीटे पानी की जीले, रेगिस्तानी गास, समतल मेदान, पर्वस्रिंकला, नमक के दलदल और जवाला मुकी के संकू भी देखने को मिल जाते हैं लेकिन फ्रेंस गोबी डेजर्ट कभी-कभी बटके हुए यात्रियों के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक होता हैं क्योंकि यहां अक्सर रेद के तुफान आते हैं, यह दूल भरे तुफान सांस लेने से भी रोकता हैं और यह तुफान रेद के ठोस दाने जैसे काच में बदल जाते हैं जो किसी भी इंसान के सरीर को चलनी कर सकते हैं, सर्दी में यहां बेंकर सर्दी के साथ बारी-बारी और ओलावरिस्टी होती हैं और बड़े-बड़े ओले भी गिरते हैं ऐसे में यहां खुले में जिंदा बचपाना असंभव हैं सिर्फ इतना ही नई फ्रेंड्स यहां रेगिस्तान में पाए जाने वाले खतरनाक रेटल स्नेक्स सापों की कैप परजातिया है जो अगर किसी इंसान को काट ले तो वे पहत दर्दनाक मोत मरता है इस रेगिस्तान में मोसम कब अपनी करवट पदल ले ये कोई नहीं चानता है यहां एक पल सुआना मोसम है तो वहीं दूसरी पल भेंग कर चमडी को जला देने वाली घर्मी पढ़ने लग जाती है और कहते हैं कि किसी समय में कोबी डेजर्ट खतरनाक डाइनासोर्स का घर लाऍट रूर्स कास्ध प्या स्न le दूते हैं कि किसी समय में कर रहां जो होऊदो में घपने करते हैं कि कि 律 tocar सुआने पहते हैं कि भी यहीं रहाँ कि रहां और सुआने कि दता हैं कि बूना कि लिव में लिवये हैं bi på जिनू हैं लिंब विल! झाल झाल